नमस्कार तेजस्वी यादव जी, आप जब विपक्ष के नेता हुआ करते थे और बिहार के किसी जिले में ऐसी घटना होती थी तो आप प्रतिनिधि मंडल बनाकर भेजते थे कि जाओ उस जिले में और इस बात का पता लगाओ कि कैसे अपराधी तांडव मचा रहे हैं। तेजस्वी यादव जी, कभी-कभी तो आप भी पहुंच जाते थे ये बताने के लिए कि देखिए हम बिहार के विपक्ष के नेता हैं और हम अपना जिम्मेदारी बहुत अच्छे से निभा रहे हैं। लेकिन बेगूसराय में जो हुआ वो इतना शर्मसार कर देने वाला घटना है जिसके बारे में जिक्र भी नहीं किया जा सकता। लेकिन अब तक ये खबर नहीं आई है कि तेजस्वी जी वहां तक क्यों नहीं पहुंचे हैं, उनका कोई बड़ा नेता वहां पर क्यों नहीं पहुंचा है। और ऊपर से हमारे मुख्यमंत्री जी इस बात का हुंकार भर रहे हैं कि पिछड़े और मुसलमानों के इलाके में गोली चला दी गई और पिछड़े लोगों को निशाना बनाया गया। आप समझिएगा इस बात को, नेता प्रतिपक्ष के दोहरेपन, नेता प्रतिपक्ष के राजनीति और आज वर्तमान के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव कैसे मात्र एक महीने में बदल गए, इसी बात का विश्लेषण हम इस वीडियो में करेंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। ये, ये वीडियो रोडवेज के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको एक तरफ के किराए में पटना के किसी भी गांव से पटना लाती है और पटना से किसी भी गांव में ले जाती है। मतलब ये कि बहुत कम पैसे में आप अच्छे से कार में सफर लेकर सकते हैं। और अगर आपको सफर करना है तो प्ले स्टोर पर जाकर रोडवेज का ऐप डाउनलोड करिए। बहरहाल लौटते हैं तेजस्वी यादव पर। तेजस्वी यादव जब सत्ता में आए तो बोले कि ये गरीबों और मजलूमों की सरकार है, हम लाइन में खड़े उस आखिरी व्यक्ति तक पहुंचने का प्रयास करेंगे जिस तक सरकार की सुविधाएं नहीं पहुंचती है। लेकिन हुजूर ये भूल गए कि एक महीने के बाद अगर बेगूसराय में कोई घटना होती है, 30 किलोमीटर के दायरे में कोई गुंडा हथियार लहराते हुए अगर 11 लोगों को गोली मारता है तो वहां पर शायद उप मुख्यमंत्री जी को जाना चाहिए था। लेकिन भाई साहब, राजनीति में ऐसा होता नहीं है। राजनीति में यह होता है कि अगर आप सत्ता में नहीं हैं तो आप गरीबों की और मजलूमों की आवाज उठाएंगे, आप इस बात को लेकर चिल्लाएंगे कि देखिए प्रदेश में कितनी अराजकता बढ़ गई है। लेकिन जैसे ही आप सत्ता में आएंगे, आप चाहे किसी भी पार्टी के हों, आपको इस बात से मतलब भर नहीं रह जाता है कि बिहार के लोग या उस प्रदेश के लोग जी कैसे रहे हैं। तेजस्वी यादव आखिर अब तक बेगूसराय क्यों नहीं पहुंचे हैं? नीतीश कुमार से हम लोगों को आशा नहीं है, क्योंकि नीतीश कुमार 17 सालों से ऐसे ही बिहार को बर्बाद होता हुआ देखते रहे हैं। उनको आदत हो चुकी है ऐसे गोलीबारी की, उनको तो ये भी आदत है कि किसी गुंडे के साथ मिलकर वो दोस्ती कर लेते हैं। लेकिन तेजस्वी यादव जब इस बात का दम भरते थे कि हम बिहार को बदलने आए हैं और हम बिहार से जंगल राज को, अपराधियों को मिटा देंगे, तब लगता था कि चलो भाई युवा आदमी है, अगर वाकई में ये आ गए तो भाई साहब बदल देंगे। लेकिन सवाल ये उठ रहा है कि तेजस्वी यादव ने आखिर बेगूसराय का रुख अब तक क्यों नहीं किया है? सवाल ये उठ रहा है कि तेजस्वी यादव ने कोई प्रतिनिधि मंडल बेगूसराय क्यों नहीं भेजा है? सवाल ये उठ रहा है कि तेजस्वी यादव ने अब तक कोई बहुत अच्छा सा पोस्ट लिखकर क्यों नहीं लोगों को बताया है कि उनको इस बात का दुख है कि बेगूसराय में ऐसी घटना घट गई। आप समझिएगा, तेजस्वी यादव सत्ता में ये हुंकार भर के आते हैं कि हम बिहार को बदलेंगे, रोजगार स्थापित करेंगे, इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करेंगे, लेकिन जब बात आती है गुंडागर्दी की, जब बात आती है अपराधियों पर नकेल कसने की, तब तेजस्वी यादव बिल्कुल गायब हो जाते हैं। उनको पता नहीं चल रहा है कि बेगूसराय में ऐसा कुछ हो गया है, या फिर हो सकता है कि उनके अगल बगल के लोग उनको बता नहीं रहे हो, या फिर हो तो ये भी सकता है कि तेजस्वी यादव सीएम बनने की प्लानिंग कर रहे हो, जैसे कि नीतीश कुमार पीएम बनने की प्लानिंग कर रहे हैं। खबर के मुताबिक नीतीश कुमार उस वक्त प्रशांत किशोर के साथ मीटिंग कर रहे थे जब बेगूसराय दहल रहा था, और उसी खबर के मुताबिक शायद तेजस्वी यादव को भी इस बात की भनक थी कि भाई साहब अगर पीएम के कैंडिडेट हो जाएंगे तब तो सीएम के चेहरा हम ही होंगे, और तेजस्वी यादव इस बात की जुगत में लगे हुए थे कि चलिए हम अपना गोटी फिट कर लें। बेगूसराय अब तक तेजस्वी यादव क्यों नहीं गए हैं? बेगूसराय के लिए तेजस्वी यादव के कोई नेता अभी तक क्यों नहीं रवाना हुए हैं? बेगूसराय के लिए तेजस्वी यादव ने खुलकर कुछ क्यों नहीं लिखा है? ये सारे सवाल खड़े करता है बिहार के उन सारे निर्लज्ज नेताओं पर जिनको लगता है कि सत्ता में ना रहने पर हमें आवाज उठानी है, और सत्ता आ जाने पर उनको इस बात की बिल्कुल भी चिंता नहीं है कि लोग जिए या लोग मरे। बहरहाल तेजस्वी यादव बेगूसराय जाएंगे कि नहीं ये हम लोगों को नहीं पता है, लेकिन देखिए बिहार के नागरिक होने के नाते, एक पत्रकार होने के नाते हमें लगता है कि अगर उप मुख्यमंत्री जी वहां जाएं, इस बात का जायजा लें कि आखिर ये घटना कैसे घट गई, अब तक अपराधी पुलिस के पकड़ से बाहर क्यों हैं, तब बिहार के लोगों को इस बात की सहूलियत मिलेगी कि हाँ हमारा नेता हमारे लिए खड़े हैं। बाकी जो है सो है ये है। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।